Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने अमेरिका के दौरे पर Modi और BJP पर खूब निशाना साधा, लेकिन इस दौरान उन्होंने ये भी मान लिया कि Modi को हराना उनके और उनकी पार्टी के बस की बात नहीं। Rahul Gandhi जानते हैं कि Modi की क्या ताकत है और उनकी पार्टी की क्या, इसीलिए वो और उनकी पार्टी ने modisarkar के सामने पहले ही सरेंडर कर दिया। 2019 में मिली करारी हार के बाद Rahul Gandhi 2024 के चुनाव से पहले ही समझ गए हैं कि Modi से मुकाबला करना है तो उन्हें एक कदम पीछे हटना होगा। दरअसल अमेरिका में भारतीय समुदाय से बात करते हुए राहुल ने कहा है कि मौजूदा वक्त में देश के अंदर दो अलग-अलग विचारधाराओं की लड़ाई चल रही है। इसके अलावा उन्होंने ये भी विश्वास जताया कि भारत में BJP के वैकल्पिक दृष्टिकोण के लिए विपक्षी पार्टियां एकजुट हो रही हैं। Rahul Gandhi ने यह भी कहा कि जब भी वो गैर Congress विपक्षी दलों से मिलते हैं तो उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि वो एकजुट होकर लड़े। इसके साथ ही उन्होंने मीडिया के एक धड़े को भी निशाने पर लिया और BJP को लार्जर देन लाइफ दिखाने का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा, मीडिया के बहुत से लोग BJP और RSS को लार्जर देन लाइफ दिखाना पसंद करते हैं। कृपया हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक विधानसभा चुनाव को भी देखें। हम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में चुनाव कराने जा रहे हैं। उन चुनावों पर अगर गौर किया जाएगा तो हम देखेंगे कि Congress पार्टी BJP को हराने में काफी सक्षम नजर आ रही है। Rahul Gandhi ने कहा कि हम एक साथ मिलते हैं और आमतौर पर अलग-अलग पार्टियों के रूप में लड़ते हैं, लेकिन भारत के लिए वैकल्पिक दृष्टिकोण रखकर लड़ना चाहिए और इसी पर हम काम कर रहे हैं। तमाम विपक्षी पार्टियों से चर्चा हो रही है और बातचीत जारी है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये चर्चा बहुत ही प्रभावी ढंग से आगे बढ़ रही है। Congress नेता ने आगे कहा कि ये हमारे देश के दो दृष्टिकोण के बीच एक वैचारिक लड़ाई है। एक हमारे देश के शांतिपूर्ण, अहिंसक, सत्यवादी, विनम्र स्वभाव वाले महात्मा गांधी के विचारों का दृष्टिकोण है। वो नजरिया जहां हमारे सभी लोग, चाहे वो किसी भी धर्म, जाति और किसी भी भाषा से आते हों, वो हमारे राष्ट्र की प्रगति में समान रूप से भागीदार हैं। वहीं उन्होंने RSS पर हमला करते हुए कहा कि दूसरी तरफ RSS की विभाजनकारी, अहंकारी और आक्रामकता की विचारधारा है। इन दोनों के बीच में लड़ाई है। ये कोई नए विचार नहीं है, ये कोई नई विचारधारा नहीं है, ये लड़ाई काफी सालों से चली आ रही है। मैं कहूंगा कि हजारों सालों से ये लड़ाई चली आ रही है। भारत में ये दोनों विजन आपस में जुड़े हुए हैं। मुझे विश्वास है कि प्यार और स्नेह करना भारत की प्रकृति है। तो देखा आपने, कर्नाटक जीत से गदगद राहुल एक तरफ आगामी विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी के जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव के लिए वो विपक्षी एकता की वकालत कर रहे हैं। मतलब राहुल को अच्छे से पता है कि उनकी पार्टी में और वो अकेले Modi से मुकाबला करने की स्थिति में तो नहीं है। अब सवाल है कि जब Rahul Gandhi अकेले Modi से मुकाबला नहीं कर सकते तो उनके समर्थक उन्हें पीएम बनाने का ख्वाब कैसे देख सकते हैं, क्योंकि विपक्ष में तो कोई पीएम उम्मीदवार है। ऐसे में दूसरे विपक्षी दल राहुल को पीएम कैंडिडेट घोषित करने पर राजी होंगे, ये काफी मुश्किल लगता है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।